हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे पौधों के बारे में जो आप लगा सकते हैं अभी या February मार्च में। अगर आप सोच रहे हो कौन से पौधे अपने गार्डन में ऐड किए जाएं जो अच्छे से फूल दें और आपके जो Spring Season है वो बहुत बढ़िया आपके गार्डन में निकले, तो आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा।
सबसे पहला दोस्तों जो हमारे पास पौधा है इसका नाम है साइनरेरिया। साइनरेरिया में बहुत अच्छे फूल आते हैं और फूलों के साथ दोस्तों इसकी जो फॉइलेज है वो मुझे बहुत बढ़िया लगती है। आप देख सकते हो यूनिफॉर्म एक शेप रहती है जिसमें फूल और पत्ते दोनों एक बहुत बढ़िया प्लांट बन जाता है। अगर आप इसको लगाना चाहें, याद रखें इसको सेमी शेडेड एरिया में रखें February के महीने में, क्योंकि February के महीने में दोस्तों थोड़ी सी धूप तेज़ होती है जो इसको शायद इसके जो पत्ते हैं थोड़े से झुकने शुरू हो जाएंगे, वैसे कुछ नहीं होगा। अगर आपकी इसकी अच्छी क्वालिटी लेनी है तो सेमी शेड या फुल शेड में भी आप इसको रख सकते हैं। इसके दोस्तों सबसे ज़्यादा स्पेशलिटी ये है, इसका जो फूल है कम से कम 30 से 35 दिनों के लिए हमारे यहाँ पे रहता है, तो आप इसको भी ज़रूर लगाएं। दोस्तों हमारा जो अगला पौधा है इसका नाम है एलाइसम। एलाइसम में दोस्तों बहुत अच्छे फूल आते हैं, आप देख सकते हो पूरी तरह से भर जाता है जब इस पे फूल आने वाले होते हैं। अगर आप इस पौधे को लगाना चाहें, याद रखें हैंगिंग बास्केट बहुत अच्छी रहती है। अगर आप आपके पास है हैंगिंग बास्केट, उसमें कोई पौधा लगाने के बारे में सोच रहे हो तो एलाइसम का पहले आप पौधा लेकर आइए। ये सिर्फ आपको 15 से 20 रुपए का नर्सरी से मिल जाएगा। एकदम से बढ़िया तरीके से ये फैलता जाता है और मई एंड तक आपको बहुत अच्छे से फूल देगा। इसको स्वीट एलाइसम के नाम से भी जाना जाता है। और इसके अगर हम कलर्स की बात करें तो आपको इसमें बहुत सारे कलर्स मिल जाएंगे। आप देख सकते हो ये पर्पल कलर है और ये दोबारा से वाइट है और ये डार्क पर्पल है। तो आपको बहुत सारे इसमें ऐसी वेरिएशन में कलर्स भी मिल जाते हैं। और ये है दोस्तों हमारा अगला पौधा जिसका नाम है जरबेरा। जरबेरा दोस्तों February में लेकर आइए चाहे मार्च में लेकर आइए, ये सारा साल फूल देता ही रहता है अगर आप इसकी बढ़िया तरीके से टेक केयर करो। दोस्तों जो जरबेरा का पौधा रहता है इसको सिर्फ एक चीज़ की ज़्यादा ज़रूरत होती है, वो है जो आप इसको आयरन डेफिशिएंसी के लिए जो हमारे पास पेन होती है, जो आयरन पेन्स होती हैं, उनको आप थोड़ा सा इसमें गाड़ सकते हैं जिसके साथ इसके पत्ते पीले नहीं पड़ते। अदरवाइज़ दोस्तों आप एप्सम सॉल्ट भी स्प्रे कर सकते हो। जितना मैंने देखा है इन दोनों फर्टिलाइज़र से ये पौधा अच्छे से चलता है। दोस्तों जो जरबेरा का पौधा है ये आपको अराउंड 150 के रुपीज़ विद पॉट मिलेगा, कहीं कहीं पे सस्ता भी मिल सकता है, वैसे आपको इसी रेट पे आपको सभी जगह मिलेगा। और तीसरा दोस्तों जो हमारे पास पौधा है इसका नाम है नास्टर्शियम। नास्टर्शियम में बहुत अच्छे फूल आते हैं और फूलों की कंटिन्यूसली ब्लूमिंग लेने के लिए आप इसकी डेड हेडिंग ज़रूर करें। जो फूल खिलकर हट जाते हैं उसको निकालना पौधे से बहुत ज़रूरी है ताकि जो पौधे की कंटिन्यू ग्रोथ होती रहे। दोस्तों जो नास्टर्शियम का पौधा है इसको आप बहुत आसानी से बीज से भी लगा सकते हो, कटिंग से भी अच्छे से लग जाता है और हैंगिंग बास्केट या रेलिंग प्लांटर्स के लिए ये एक बेस्ट प्लांट माना जाता है। तो दोस्तों ये सभी मैंने बीज से ग्रो किए हैं और नीचे से आप देख सकते हो दो मैंने इसके स्टैक बनाए हैं। और सिर्फ इसका आपके ने क्या करना है, पीले पत्ते सिर्फ तोड़ने हैं और साथ में डेड हेडिंग करनी है। अगर आप इसकी कंटिन्यूसली ग्रोथ है अच्छे तरीके से मई एंड तक चाहते हो तो आप इसको भी ज़रूर लगाएं।
दोस्तों, हमारा जो अगला पौधा है इसका नाम है बेलीज़। बेलीज़ और इसको डेजी के नाम से भी जाना जाता है। आप देख सकते हो इसमें बहुत अच्छे फूल आते हैं, एकदम से इकट्ठे जब फूल आते हैं पूरी तरह से गमला है भर जाता है और सबसे ज़्यादा अच्छा देखने को लगता है। अगर दोस्तों बात करें इस पौधे की कॉस्ट कितनी आपको नर्सरी से पड़ेगी, सिर्फ बीस रुपये का आपको मिल जाएगा। और February में कुछ ऐसी नर्सरीज होती हैं जो ज़्यादा पौधे सस्ते कर देती हैं और आपको कम रेट पर भी मिल सकता है। इसको दोस्तों आप सेमी शेडेड एरिया में भी रख सकते हो और साथ में इसको छोटे पॉट्स जैसे सिक्स सिक्स इंचज़ के पॉट में भी लगा सकते हो, चाहे कंटेनर्स जो किचन गार्डनिंग में हमारे पास वेस्ट रहता है, किचन में हमारे पास रहता है, तो आप उसमें भी इनको प्लांट कर सकते हो। बहुत अच्छा पौधा है, आपको मैं ज़रूर रिकमेंड करूँगा आप इस पौधे को लगाएं। इसको बेलीज भी कहता है और डेजी भी कहते हैं। दोस्तों जो सर्दियों में हमारे पास चाहे February का महीना हो चाहे जनवरी का महीना हो, उसमें जो गुलाब का पौधा है आप ज़रूर लगा सकते हैं। जो गुलाब का पौधा है दोस्तों इसमें ग्रोथ बहुत अच्छी होती है और साथ में जो ग्राफ्टेड पौधा है ये आपको अप्रैल एंड तक बहुत अच्छे बड़े-बड़े फूल देता रहता है। उसके बाद थोड़ी सी गर्मी होने के कारण फूल छोटे हो जाते हैं, पर पौधा आपका आपके घर में बहुत आसानी से टिक जाएगा और नवंबर से दोबारा से ये फ्लावरिंग शुरू कर देता है। आप देख सकते हो मेरे पास इसके दो फूल खिले हैं बहुत अच्छे तरीके से, आप देख सकते हो। और इनमें दोस्तों जो फ्लावरिंग है आप मैं लेने के लिए Vermicompost इस्तेमाल करता हूँ और जो चीज़ें मैंने और ज़्यादा की हैं एडिशनली वो मैंने आपको वीडियोस में बताई हुई हैं। तो गुलाब का पौधा भी आप लेकर आ सकते हैं। नॉर्मल हम अगर बात करें एक से डेढ़ साल के पौधे की, आपको ये हंड्रेड रुपीज़ का नर्सरी से मिल जाएगा। दोस्तों ये है हमारा डेंथस का पौधा। डेंथस के पौधे में बहुत बढ़िया फूल आते हैं और साथ में आप देख सकते हो मेरे पौधे की फॉलेज कितनी बढ़िया है। मैंने इसमें तीन पौधे लगाए हैं, पर तीन पौधों की भी ग्रोथ आप देख सकते हो कितनी ज़्यादा बाहर आप देख सकते हो आई हुई है। अगर दोस्तों देखेंगे बर्ड्स काउंट बहुत ज़्यादा है, अभी फूल खिलने थोड़े से बाकी हैं इसलिए आपको कम लग रहे होंगे। पर दोस्तों डेंथस का पौधा है आप ज़रूर लगाइए, क्योंकि इसकी जो फ्लावरिंग है क्लस्टर में होती है, एक साथ इकट्ठे खिलते हैं, जो बहुत बढ़िया बात रहती है। अगर आप इसको हैंगिंग बास्केट में लगाना चाहें तो थोड़ा सा आपको ड्वार्फ वैरायटी देखनी पड़ेगी, अदरवाइज़ आप पॉट्स में सिक्स इंचज़ का हो चाहे टेन इंचज़ का हो, हर एक पॉट में ये कंपेटेबल प्लांट रहता है और हार्डी भी रहता है। और ये सारा साल चलने वाला पौधा है, इसकी कीमत आपको सिर्फ और सिर्फ पच्चीस रुपये की नर्सरी से मिल जाएगी। और ये है दोस्तों हमारा अगला पौधा। इसको मैं हर एक गम, जैसे गमलों में लगाता हूँ जो भी मेरे पास एक्स्ट्रा Pots होते हैं, क्योंकि दोस्तों जो मैरीगोल्ड की सबसे बड़ी स्पेशलिटी है कि ये सभी गमलों में टिक जाता है। और जब बारिश के दिन आए, मैं आपको दोबारा से कह रहा हूँ, ऐसी चीज़ें आपने छोड़नी नहीं है पौधे पे, क्योंकि ये फंगस लगा देती हैं। आप देख सकते हो ये फंगस लगी हुई है और इनको मैंने बहुत तोड़ा है, एक आधी बर्ड रह गई थी। तो जब भी आप दोस्तों इन पौधों को लगाते हैं, याद रखें कि सभी पौधे हैं जो आपके अच्छे से आपने इसको खाद देनी है। जो मैरीगोल्ड है दोस्तों, सिर्फ इसको गोबर की खाद पसंद है। अगर आपके पास वो है, एक मुट्ठी आप एक महीने बाद इसमें डालते रहिए तो कंटिन्यूसली ग्रोथ आपको हंड्रेड परसेंट इसमें मिलती रहेगी। फ्रेंच मैरीगोल्ड में दोस्तों मैरीगोल्ड बोनाजा मिक्स या फॉरेस्ट फायर अच्छी वैरायटी है जिसको आप ऐड कर सकते हैं।
और दोस्तों हमारा जो अगला पौधा है इसका नाम है जेरेनियम। जेरेनियम में भी बहुत अच्छे फूल आते हैं, आप देख सकते हो। ये पिंक कलर का है और ये रेड कलर का है। मेरे पास दोस्तों इसकी बेल वाली वैरायटी भी है इसकी, आप देख सकते हो ये पड़ी है जो जेरेनियम है। दोस्तों याद रखें जब भी आप पौधा लगाते हैं February में इसको सेमी शेडेड एरिया में कर लीजिएगा, क्योंकि थोड़ी सी गर्मी ज़्यादा बढ़ जाती है। कई इलाकों में ठंड भी रहती है, उस जगह आप कर सकते हो उसको नॉर्मली सनलाइट में प्लांट, पर जहाँ पर ज़्यादा गर्मी पड़ती है तो इसको सेमी शेडेड एरिया में रखना है। दोस्तों ये सभी चीज़ें जो हमारे यहाँ पे हो रही हैं ये सभी बारिश की वजह से हो रही है, क्योंकि बारिश बहुत ज़्यादा पड़ी है, इसीलिए कुछ चीज़ें ऐसी भी हमारे यहाँ गार्डन में हो जाती हैं। इसके लिए मैंने फंगीसाइड भी स्प्रे किया है और एक बार हम और स्प्रे कर देंगे ताकि जो सभी फंगस की जो भी जर्म्स हैं या फिर आप कह सकते हैं बैक्टीरिया, वो सभी चला जाए। तो आप जेरेनियम के पौधे को भी ज़रूर अपने गार्डन में ऐड अभी कर सकते हैं। अगर दोस्तों हम बात करें ऐसा पौधा जो सेमी शेडेड एरिया में चले और सस्ता भी आए और सारा साल आपको फूल दे, तो उसमें आप दोस्तों बेगोनिया के पौधे को ऐड कर सकते हैं। बेगोनिया के पौधे में दोस्तों फ्लावरिंग भी बहुत अच्छी होती है, साथ में इसके पत्तों की शेप है, जो इसका कलर है बहुत बढ़िया लगता है। मेरे पास लगभग इसके तीन कलर हैं जो बहुत बढ़िया तरीके से ब्लूमिंग भी दे रहे हैं और साथ में आप देख सकते हो इसकी कटिंग भी मैंने बहुत सारी बनाई है जिसके ऊपर वीडियोज़ भी पहले बनी हुई है। तो दोस्तों अगर आप इसको लेकर आना चाहते हो तो आप अभी भी लेकर आ सकते हो। हैंगिंग बास्केट के लिए इसकी स्पेशल वैरायटी आती है, चाहे आप इसको लगा लेंगे, बहुत अच्छे से बढ़ता है, इतनी जल्दी से हाइट भी नहीं लेता, इसीलिए आप इसको एज ए बेडिंग प्लांट या हैंगिंग प्लांटर या रेलिंग प्लांटर किसी में भी लगा सकते हैं। ये आपको ओनली थर्टी टू फोर्टी रुपीज़ का नर्सरी से इस वक्त मिल जाएगा, तो आप इसको भी ऐड अपने गार्डन में कर सकते हैं। और ये है दोस्तों हमारा अगला पौधा, इसका नाम है कलांचो। कलांचो में दोस्तों ब्लूमिंग है सितंबर से ही शुरू हो जाती है। हालांकि आपको सितंबर में भी ऐसे पौधे मिल सकते हैं, पर मैं आपको बताऊं अगर आप क्लाइमेट के हिसाब से पौधे लोगे तो आपके पौधे में ज़्यादा समय के लिए फूल टिकेंगे। इसीलिए अगर आप अभी इसका पौधा लेकर आओगे तो बहुत बढ़िया तरीके से ये ब्लूमिंग करेगा और साथ में आपको शायद सेकेंड बैच भी इसका फ्लावरिंग का मिल सकता है। जो कलांचो का दोस्तों पौधा है ये सदाबहार रहता है, इसमें फूल आते रहते हैं, पर ज़्यादातर फूल आप सितंबर से मार्च में ही देखेंगे और इसकी जो ग्रोथ है वो नॉर्मली चलती रहती है। सिर्फ बारिश के महीनों में, जैसे आप कह सकते हैं जुलाई और अगस्त मानसून आता है, उसमें आपने बचा के रखना है। और अगर आप अनएक्सपेक्टेड, जैसे अभी हमारे यहाँ पे बारिश पड़ रही है, इस वक्त भी आपको ज़्यादा से ज़्यादा इसको बचा हो सके तो बचाना ज़रूर है। दोस्तों जो हमारे पास कलांचो का पौधा होता है ये थोड़ा सा कॉस्टली ज़रूर रहता है, ये आपको वन फिफ्टी की रेंज में या टू हंड्रेड की रेंज में नर्सरी से मिलेगा। तो दोस्तों यही थी वीडियो, आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके जाइएगा, वीडियो को भी शेयर एंड लाइक कीजिएगा। अगर आपका कोई और क्वेश्चन है रिगार्डिंग एनी प्लांट, आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। So thank you for watching and please please do subscribe my YouTube channel. Thank you.